Hello foodies, welcome back to my channel. तो आज की रेसिपी है नवरात्र स्पेशल व्रत वाले सिंघाड़े के आटे के पराठे और साबूदाने का रायता। जी हाँ, पराठे और रायते का ये कॉम्बिनेशन जो कि आप व्रत में अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं और बिना व्रत के भी आप इसे खा सकते हैं। ये इतने टेस्टी और डिलीशियस बनते हैं कि व्रत के बिना भी आप इसे बहुत ही जल्दी जल्दी बनाएंगे और एंजॉय करेंगे। तो आइए व्रत वाले साबूदाने के रायते और सिंगाड़े के आटे और आलू के पराठे स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे 1 कप पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है एक पैन पे। इस पैन का मैं लिड लगा दूंगी ताकि पानी जल्दी गर्म हो जाए। अब मैंने यहाँ पे सिंगाड़े का आटा लिया है जो कि हम व्रत में यूज़ करते हैं, फलाहारी सिंगाड़े का आटा। अब इसी कप से, जिस कप से मैंने पानी लिया उसी कप से 1 कप सिंगाड़े का आटा लिया। इस पानी में मैंने Sendha Namak डाल दिया थोड़ा सा और ये आटा डाल के इसे अच्छे से मिक्स करके गैस का फ्लेम जो है बंद कर दिया इमीडिएटली। ठीक है, अब लिड लगा के इसे थोड़ी देर रख दीजिए। अब यहाँ पे मैंने आधी छोटी कटोरी साबूदाने लिए हैं जो कि मैंने 2 घंटे पहले भिगा के रखे थे। उसे मैं 2 कप पानी में अच्छे से बॉईल कर लूँगी। इसे तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये साबूदाने अच्छे से ट्रांसलूसेंट से नहीं हो जाते, इनका कलर चेंज हो जाता है। जो पानी हमने डाला है वो पानी भी जो है थोड़ा सा पीला हो जाता है। अच्छे से इसे लगभग 5 से 7 मिनट तक लगातार मिला-, मिलाते हुए बॉईल कर लिया। अब इसे स्ट्रेनर से मैंने स्ट्रेन कर लिया। अब इसके ऊपर आप ठंडा पानी डाल दीजिए ताकि ये चिपचिपे से ना हो, इनका टेम्परेचर डाउन हो जाए। और अब इस छन्नी से अलग करके एक बाउल में मैंने ये साबूदाने रख लिए। अब मैंने यहाँ पे एक बाउल में एक बड़ा कप दही ली है। इस दही को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे, अच्छी स्मूथ सी दही तैयार हो जाए। अब मैंने इसमें डाला थोड़ा सा Sendha Namak जो व्रत में हम खाते हैं, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा का पाउडर, थोड़ी सी हरी मिर्च, कुछ बारीक कटे हुए हरा धनिया और थोड़ी सी चीनी, लगभग 2 चुटकी, बस ज़्यादा चीनी नहीं डालनी है। इन सभी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब ये जो साबूदाने हमने बॉईल करके रखे हैं वो साबूदाने इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखा कितना इजीली और क्विकली बन गया साबूदाने का रायता, जो कि आप व्रत में बहुत ही अच्छे से खा के इंजॉय कर सकते हैं। यम्मी सा sabudana raita. तो अब चलते हैं हम पराठों की तरफ। तो पराठों के लिए जो आटा मैंने पैन में रखा हुआ था मिक्स करके वो ठंडा हो चुका है।
इसमें एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल नहीं डलेगा। अब मैंने यहाँ पे एक बॉयल आलू लिया है जिसे मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया। आप चाहे तो मैश करके भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें डालूंगी एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई अदरक, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच जीरा और दो चम्मच तेल। नमक हमने ऑलरेडी इस आटे में डाला हुआ है तो नमक मैं नहीं डाल रही हूँ। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसका जो है आप डो तैयार कर लीजिए। इस व्रत की जो रेसिपी है, अगर आपके घर के आपके जो रिचुअल है उस हिसाब से जो भी आप चीज़ नहीं खाते हैं तो वो आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा कर लीजिए। अब इस आटे को थोड़ा सा हथेली पे तेल लगा के मैंने मैश कर लिया और इसकी जो है छोटी-छोटी लोइयाँ बना ली। पराठे की साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा पराठा आप बना लीजिए। तो मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के पराठे बना रही हूँ, तो इसकी जो है मैंने लोई बना के तैयार कर ली। अब इस तरीके से एक प्लास्टिक का जो है ना मैंने एक कवर लिया और हल्का सा तेल लगा के इस पराठे को इस कवर पे बेल लिया। बिल्कुल हल्के हाथों से बेलिए। और अब देखिए इस तरीके से आप इसके ऊपर जो है ना हाथ रख के और कवर को उठा के हल्के हाथों से देखिए इस तरीके से आप अपना हाथ रखिए और उठा के कवर को हटा दीजिए। अब पैन पे मैंने इसे डाल दिया तवे पे। इमीडिएटली इसे बिल्कुल भी मूव ना करें, थोड़ी देर इसे अच्छे से सिकने दें, अदरवाइज़ ये जो है ना टूट सकता है। तो अब इस पे आप चाहें तो तेल लगाएं, चाहे तो घी लगाएं, जो भी आप खाना पसंद करते हैं लगा के इन पराठों को आप अच्छे से सेक लीजिए। बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी से बनते हैं ये पराठे। व्रत के दिनों में अक्सर साबूदाना, साबूदाना खिचड़ी, साबूदाना वड़ा और कुछ ज़्यादा ऑप्शन होते नहीं हैं, बट एक बार आप ये सिंघाड़े के आटे और आलू का पराठा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनता है। देखिए इस तरीके से आप जो है ना इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से सेक लीजिए। तो तैयार है हमारा पहला पराठा। मैं आपको एक और पराठा इस प्लास्टिक के कवर पे ऐसे रख के बेल के दिखाती हूँ, क्योंकि इस आटे में जो है ना ग्लूटेन होता नहीं है तो इसे बेलना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, इसीलिए मैंने प्लास्टिक कवर के हेल्प से इसे जो है ना बेला है। अगेन इसे मैंने जो है ना तवे पे डाल दिया और अगेन आप ध्यान रखिए कि आपको इमीडिएटली इसे जो है ना पलटाना बिल्कुल नहीं है। नीचे से अच्छी सी एक लेयर इसकी जो है ना थोड़ी सी सिक जाए, उसके बाद ही आप इसे टर्न करिए।
देखिए इस तरीके से। तो ये पराठे आप बिना व्रत के भी खा सकते हैं और व्रत में भी खा सकते हैं। दोनों टाइम पे आप इन पराठों को बनाइए नाश्ते में, इवनिंग स्नैक्स में और इन्जॉय करिए। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनते हैं। और जैसा कि मैंने आपसे पहले भी बताया कि व्रत में कुछ लोग कुछ चीज़ें खाते हैं, कुछ नहीं खाते हैं। तो आप व्रत की सामग्री जो भी आपके घर में प्रेफर की जाती है, जो भी आपके घर में यूज़ की जाती है, आप उस हिसाब से इसमें चीज़ें जो है कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मेरी जानकारी के हिसाब से जो जो चीज़ें व्रत में हम खाते हैं मैंने इसमें डाल के ये पराठे बनाए हैं, फिर भी आप अपने हिसाब से देख लीजिए। तो तैयार है हमारा दूसरा पराठा भी बनके और इसे जो है मैं अब गैस से निकाल लेती हूँ और आइए अब इसे जो है हम सर्व कर लेते हैं, इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो कि रायता मैंने तैयार करके रखा है, देखिए मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था जब तक पराठे बन रहे थे, इसे सर्व कर लिया। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी बताइएगा और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.